नमस्ते दोस्तों, ये कहानी अंकित की है। वो दिल्ली में रहता है, उसकी पत्नी भी है, उसका नाम पूनम है। वो दोनों कॉलेज में मिले थे और वहीं से उनकी लव स्टोरी चालू हुई थी और बाद में उन दोनों ने शादी भी कर ली। शादी होने के बस दो साल में अंकित का व्यवहार बदल गया था। वो पूनम को ताना मारता था और गालियां भी देता था और उसे मारता भी था, पर पूनम चुपचाप ये सब सहती रही। लेकिन एक दिन जब अंकित ने पूनम को उसके मायके के बारे में मैंने ताना मारा तो उससे सहन नहीं हुआ और पूनम घर छोड़ के चली गई। और थोड़े दिन बाद जब अंकित को पछतावा हुआ तो अंकित पूनम को मानने चला गया, लेकिन वो नहीं मानी। कसम देने के बाद वो मान गई, लेकिन पूनम ने एक शर्त रखी कि वो घर जाने के बाद उसके दोस्तों और उसके दोस्तों के पार्टनर्स को घर पे पार्टी में बुलाएगी और पार्टी में वो पूनम के पसंद के कपड़े पहनेगा। कुछ दिनों बाद घर पर पार्टी का दिन आ गया और उस दिन अंकित और पूनम से सब तैयारियां भी कराईं। रात को पार्टी थी और शाम को पूनम बाजार से एक बैग लेके आ गई, जिसमें अंकित को पता नहीं था। फिर थोड़ी देर में पूनम के सारे दोस्त और उनके पार्टनर घर पर आ गए। फिर पूनम ने अंकित को वो बैग दिया और कहा कि ये बैग लो और इसमें जो भी है वो पहन के तैयार हो जाओ। अंकित वो बैग लेके रूम में जाता है और बैग खोलकर देखता है कि बैग में लड़कियों के कपड़े और मेकअप का सामान होता है और अंकित हैरान हो जाता है। अंकित कुछ नहीं करता, बस रूम में एक कोने में बैठ जाता है। पूनम सबसे कहती है कि आज आप सब मेरे पति का नया अवतार देखेंगे, वह कैसे कभी मेरे कपड़े पहन के लड़की बन जाती है। तभी सब लोग एक्साइटेड हो जाते हैं और बोलते हैं कि आज कुछ नया देखने को मिलेगा। सब लड़कियां खुश हो जाती हैं। फिर पूनम रूम में जाके देखती है कि अंकित एक कोने में चुपचाप बैठा है, बिना कुछ पहने। फिर पूनम उस पे गुस्सा होके बोलती है कि तुम ये क्या कर रहे हो, मैंने तुम्हें तैयार होने के लिए बोला था ना और तुम यहाँ बैठे हो। फिर अंकित कहता है कि वाह, ये सब नहीं कर सकता। फिर पूनम के पति है कि अगर तुम ये सब नहीं कर सकते तो मैं चली मायके, भूल गए वो शर्त। फिर अंकित के से यह मान जाता है और पूनम कहती है कि तुम्हें अब एक ज्यादा सज्जा मिलेगी कि अब तुम्हें उन कपड़ों में नाचना भी पड़ेगा। फिर पूनम वो बैग खोलती है और उसमें से सारा सामान निकलती है। उसमें गुलाबी साड़ी, ब्लाउज और पेटीकोट भी था। पूनम अंकित के कपड़े उतारने लगती है, पहले शर्ट फिर पैंट। अंकित अब बस अंडरवियर में था। तभी तो पूनम अंकित की मुच्छें काट देती है। फिर उसकी आईब्रो भी सेट कर देती है और उसका अंडरवियर भी उतार देती है। अब अंकित पूरी तरह से नंगा था। पूनम उसके शरीर के सारे बाल हटाती है और पूनम भी नंगी होके उसके साथ नहाती है।
अंकित का वो खड़ा हो जाता है, लेकिन पूनम उसे इग्नोर कर देती है। फिर दोनों बाहर आते हैं। अंकित नागा बिस्तर पर बैठा हुआ था। यहाँ पूनम लाल रंग की ड्रेस पहन रही थी, लाल ब्रा और पैंटी के साथ और मेकअप के साथ। पूनम तैयार होने के बाद पूनम ने अंकित को पहली पैंटी पहनी थी, फिर उसको ब्रा पहनो। उसे देख के पूनम हंसने लगी। हंसने के बाद उसने अंकित को ब्लाउज, पेटीकोट और साड़ी पहनी। उसका अच्छा मेकअप किया, उसको लिपस्टिक, बिंदी, आईलाइनर, ब्लश ऐसा सब कुछ लगाया। फिर अंकित के हाथों में चूड़ियां पहना दी और मांग में सिंदूर और मांग टीका लगाया और कानों में झुमके और नाक में नोज रिंग डाल दी। बाद में पैरों में पायल और कमर में कमर बंद पहनना दिया और अंकित को एक लंबे बाल की हेयर विग भी पहना दी। अंकित उसमें बहुत सुंदर लग रहा था। फिर पूनम अंकित को बाहर लेके गई, तब सब लोग अंकित को देख के हंसने लगे और सब अंकित के मजे लेने लगे। पूनम भी उनका साथ दे रही थी। लड़की अंकित को देख के बहुत हंस रही थी। अंकित को शर्म आ रही थी, लेकिन वो भी मजबूर था। फिर सबने खाना खाया और अंकित तब भी लड़की बन गया क्योंकि लड़कियों की तरह काम कर रहा था और सब अभी भी उसको देख के हंस रहे थे। पूनम के दोस्तों ने अंकित के साथ फोटो भी खींच ली। फिर अंकित आखिर में लड़कियां और पूनम के साथ खाना खाता है। सब लोग डांस करते हैं। पूनम ने अंकित से स्पेशल डांस करवाया। उसके हाथ में बारह माइनस बारह चूड़ियां थीं। गाने पे सब लोग मजे करने लगे। फिर सब लड़कियां और पूनम स्टेज पर गई और अंकित के साथ डांस करने लगी। अंकित से ठुमके लगवाए और उसको उन लड़कियों के व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड कर दिया। अब जब भी किटी पार्टी होती है तब अंकित भी लड़की बनकर उनको ज्वाइन करता है। इस प्रकार की कहानियां पढ़ने के लिए कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कृपया हमें ऐसे ही प्यार करते रहें। अगली कहानी जल्द ही आएगी।